लोग सबाच चुनाओ की मदगणना रीवा में लगातार जारी है लेकिन इसी बीच कॉंग्रेस की प्रत्याशी नीलम मिश्रा मदगणना से असंतुष्ट होकर धरने पर बैठ गई उनोंने साब तोर पर प्रशासन पर आरोप लगाए कि प्रशासन ने कॉंग्रेस के वोट बीजेपी में डायवर्ट कर दिया है उनोंने कहा कि वे ये मान ही नहीं सकती कि इतने वोट लोगों ने बीजेपी प्रत्याशी जनारधन मिश्रा को दिया है कि अगर इस टाइब से भाव होगा तो क्या मतलब साथन पर साथन गई इससे अच्छा है कि चुनाओ नहीं करा थे इनको अपनी सीड बैसे पना लेनी है जागा झाहिए 300 दावाने चाहर पांशोद बावले शागा रूप पिर्वाल पत्र नहीं दिया जा रहा था बारे बज़ा रात तक बैठे रह गए उसके बाद इस वार भी हाई धान दली चल रहे है कि अवरा घ्र भीवा मत्यूदा सब्राइबूफ के मर्दान किवान दस में अभी हम लोग सिकायत करके आए उसका निजे? पाँच मसीने मिली हैं तो हम यह हरवाइब बंद था मैंने कहा ना आपसे पहले दी तीन दिन सिमरिया सिर्मोर्तेहुतर का कैमरा बंद किया था दो गुंटे के लिए तभी यह बनमासी हुई है जहां-जहां मुझे बोट जादर मिली थी वहां-वाँ इन्हें डाइवर्ड क रीवा से निखिल पाठक की रिपोर्ट पलपल इंडिया नियूज